नमस्कार, मैं हूं MEHAK SHARMA और इस वक्त आप ये लाइव तस्वीरें देख रहे हैं Haryana के Karnal के पास लगते नीलोखेड़ी के गांव बुटाना में, जहां पर आप देख पा रहे होंगे कि 30 एकड़ की ज़मीन पर इस वक्त मैं मौजूद हूं। आसपास आपको फार्म हाउस दिखा, दिखाई दे रहे होंगे, इस तरफ आपको मछली पालन भी दिखाई दे रहा होगा, क्योंकि बहुत सारे किसान हैं जो ऑर्गेनिक सब्जियों की खेती करते हैं। बहुत सारे किसानों के पास जगह नहीं होती। अगर मैं शहरों की बात करूं तो वो अपने घर की छतों के ऊपर थोड़ी बहुत खेती करना शुरू कर देते हैं, गमलों में सब्जियां उगाना शुरू कर देते हैं, लेकिन उससे बहुत ज़्यादा मुनाफा नहीं हो पाता। इस तरफ आप देख सकते हैं जिनके पास ज़मीन ज़्यादा होती है या फिर गांव की अगर मैं बात करूं, तालाब के ऊपर आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा झाल आपको देखने को मिल रहा होगा, ये डालकर नीचे मछली पालन किया जाता है। लेकिन ये दोनों चीज़ें बहुत अलग-अलग हैं, यानी कि मछली पालन अलग है और घर में ऑर्गेनिक सब्जियां या फिर खेतों में ऑर्गेनिक सब्जियां उगाना दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। लेकिन क्या कभी आपने मछली पालन और जो ये सब्जियों की खेती है वो कभी एक साथ देखी है? मैं आपको बताना, बताने वाली हूँ कि पद्मश्री सुल्तान सिंह जो कि किसान है, यहाँ से बुटाना से ही मेरे पीछे इस वक्त मौजूद है। पाँच साल उन्होंने पूरा शोध किया, हालांकि एक लंबा समय जरूर था, लेकिन पाँच साल के शोध के बाद उन्होंने जो खोज निकाला है वो अपने आप में बहुत ही बेहतरीन है और अविश्वसनीय है, यानी कि उस पर विश्वास कर पाना थोड़ा सा मुश्किल है। लेकिन आज मैं आपको पूरा दिखाऊंगी कि कैसे आप उस पर विश्वास कर पाएंगे, कि कैसे किसान कम लागत में अपना मुनाफा डबल कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे किसान आज की डेट में परेशान हैं कि हमें मुनाफा बहुत ज़्यादा नहीं होता। लेकिन इस तरह देखिए ये जो नज़ारा है ये आपको और कहीं पर देखने को नहीं मिलेगा। नीचे आप देख सकते हैं पानी है, पानी में आपको मछलियां, हालांकि मैं सर से पूछ ही रही थी कि मछलियां कहाँ गई, तो उन्होंने कहा कि मछलियां इस वक्त अंदर है, क्योंकि जहां पर इंसान होते हैं वहां पर मछलियां नहीं होती, वहां से मछलियां भागती हैं। ऊपर आपको जो छोटे-छोटे गमले हैं उसमें अलग-अलग तरह की सब्जियां हैं, बहुत सारी सब्जियां हैं। और पीछे मैं देख पा रही थी शिमला मिर्च है, जो कि सर ने बताया कि अक्सर जो सब्जियां होती हैं उन्हें उगने में, उन्हें आने में दो से ढाई महीने लग जाते हैं, लेकिन यहाँ पर जो सब्जी, जो शिमला मिर्च मैंने देखी, उसे उगने में मात्र एक महीना लगा और अपने आप में ये काबिले तारीफ है। हमा-, हमारे साथ पद्मश्री सुल्तान सिंह है। सर, सबसे पहले तो आपको बधाई, पांच साल आपने पूरा शोध किया जिसके बाद आपने ये खोज निकाला है।
सबसे पहले मेरा आपको नमस्कार और मेरे फार्म पे आए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो आप लोगों को मैं एक चीज़ ज़रूर बताऊंगा, मैंने जो ये काम किया है पिछले पाँच साल से इसके ऊपर मैं काम कर रहा था और मैं ये कनाडा में टेक्नोलॉजी देख के आया था आज से पाँच साल पहले।
जी।
तो मैंने धीरे धीरे करके इसमें कभी सौ पौधे कभी बीस पौधे इस तरीके से लगाता रहा, सक्सेसफुल नहीं हुआ। लेकिन इस बार मैंने लार्ज स्केल पे इसमें काम किया और वो हंड्रेड परसेंट हमारा सक्सेसफुल हो गया है। तो इसमें हमने पांच किस्म की, अ, हमने सब्जी को सिलेक्ट किया और ये इसमें शिमला, शिमला मिर्च है, रेड येलो कैप्सिकम है, रेड चिल्ली है, टमाटर है और ये ब्रोकली है और उसके साथ साथ अभी स्ट्रॉबेरी हमने लगानी है तैयारी।
जी। कौन कौन सी सब्जी है सर? जी। स्ट्रॉबेरी वगैरह भी।
हाँ, वो स्ट्रॉबेरी की अभी तैयारी चल रही है हमारी।
जी।
तो अभी शिमला से इसके पौधे, अ, कस-, अ, कश्मीर से इसके पौधे आने हैं, जैसे वो पहुंचते हैं तो वो भी हम लगा के इसको कंप्लीट कर देंगे।
कितने प्लांट्स हैं सर ये, और ये क्या पूरी टेक्नोलॉजी है? एक बार मैं चाहूंगी पूरी टेक्नोलॉजी को आप बताएं कि क्या कुछ है ये। ये थर्माकोल की मैं शीट्स देख पा रही हूँ, क्या कुछ है सर ये?
इसमें क्या है, इसको हाइड,
मैं चाहूंगी सर इधर से हम दिखाते हैं, साथ साथ चलते हैं और बताते हैं अपने व्यूवर्स को, क्योंकि बहुत सारे लोग इसे देखकर खुश हो रहे होंगे, क्योंकि सर ने जैसे कि बताया कि कनाडा में उन्होंने देखा था, कनाडा में उन्होंने आज से पाँच साल पहले देखा और अपने देश में आप समझ सकते हैं कि फॉरेन के किसी भी टेक्निक को फॉलो करना, उसे अप्लाई करना और उसे एग्जीक्यूट करना कितना ज़्यादा मुश्किल है। लेकिन सुल्तान सिंह हैं जिन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है और ऐसे में उन्होंने ये सोचा कि मैं अपने देश में इस टेक्निक को लेकर आऊँगा। जी सर बताइए।
ये जो मैंने पौधे लगाए हैं इसीलिए लगाए हैं, खेत के अंदर हम जो अगर ऑर्गेनिक सब्जी पैदा करें तो उसमें हमारे दूसरे खेतों से जो आजू बाजू के खेत होते हैं उससे पेस्टिसाइड वगैरह उसमें आ जाता है और उसको हम हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक नहीं कहते।
जी।
इसके अंदर हमने क्या किया है, एक हमने सीट लिया है इसके अंदर थर्मोकोल का, स्पेशल इसी के लिए बनवाया है और इसके अंदर हमने एक गमला लगाया। गमले के ये थर्मोकोल तो आम थर्मोकोल है जो फैक्ट्री में बनता है वही है, हाँ, लेकिन उनको हमने एक सीट के रूप में आ, बोला भाई इस तरीके की सीट बना के दे दो, चार इंच मोटी है, इसमें एक गम एक जो ये हमारी आठ से दस साल चल सके।
तो ये कोई अलग थर्माकोल है सर? आम थर्माकोल है। हम्म। जो लंबे समय तक टिका रहे। जी।
तो इसमें हमने सारी की सारी कोकोपेट लगा के और इसके अंदर हमने पौधे लगाए हैं।
ये कोकोपेट क्या होता है सर?
इसके कोकोपेट नारियल का बरादा होता है, छिलके छिलके का, उसके अंदर हमारे ये खरपतवार नहीं उगते, मिट्टी नहीं यूज करनी पड़ती, सॉइल लेस टेक्नोलॉजी बोलते हैं इसको, मिट्टी रहित।
जो नारियल के छिलके का बुरादा था, उसका क्या फायदा होता है सर? हम्म। हम्म। इससे फायदा होता है?
हाँ, इससे यही फ़ायदा होता है, जब हम इसको पानी में डालते हैं मछली तालाब के अंदर तो नीचे इसके अंदर सुराख होता है, ये इसको सक करता है, सक करके ना पानी ऑटोमेटिक खींचता रहता है।
हम्म। हम्म।
तो अगर इसको हम ऐसे ही डालेंगे तो इसको ऊपर से पानी देना पड़ता है, उसका बेनिफिट नहीं है। तो इसका लगाने का फ़ायदा हमारा यही है, इसमें हमारे बिना बिना लेबर के ये काम एक आदमी ही कर सकता है। एक हेक्टेयर में अगर इसको हम तरीके से लगाएं तो एक हेक्टेयर में हमारे बारह दूनी चौबीस, तीन हज़ार पौधे टमाटर के लगते हैं। और तीन हज़ार पौधों में से हम अगर पाँच किलो की एवरेज लें तो उसमें से हम डेढ़ सौ क्विंटल टमाटर बड़े आराम से निकाल सकते हैं। इसका बेनिफिट ये है, जितने भी हम गमले लगाएंगे और जो गमला हमारा ख़राब हो जाता है उसको हम रिप्लेस कर देते हैं पौधे को, ताकि वो हमारा गमला ख़राब ना जाए।
जी।
तो इसमें हम पूरे एक एकड़ से बारह हज़ार पौधे, बारह सौ पौधे एक एकड़ में इसको इसको लगा के और बारह सौ की बारह सौ की फसल ले सकते हैं। किसान क्या करते हैं, जब खेती करते हैं ना तो खेती के अंदर उन्होंने बारह सौ पौधे लगा दिए, उसमें से पाँच सौ पौधे मर गए और सात सौ पौधे रह गए, इसलिए से उनको मुनाफा नहीं होता।
हम्म। बिल्कुल। इस वजह से मुनाफा नहीं होता।
अगर पाँच के जी या छः के जी की हम एक पौधे की एवरेज लें तो उसमें हमारे को खेत में से भी बहुत बेनिफिट होगा।
तो सबसे बड़ी बात यह है कि ऑर्गेनिक खेती है, जो मैंने आपको कहा था शिमला मिर्च, वो मैं आपको दिखाती हूँ, ज़रा इस तरफ देख लीजिए। वो जो आखिरी में इस श्रेणी में आखिरी में जो आपको पौधा दिखाई दे रहा होगा उस पर शिमला मिर्च आपको लटकी हुई नजर आ रही होगी।
अभी एक महीना तीन दिन तीन दिन का है, उधर भी लगा हुआ है, वो भी लगी हुई
वो एक और शिमला मिर्च देखिए सर, ये शिमला मिर्च कितनी देर में यानी कि पैदा हो चुकी है?
हाँ ये आज 36 दिन हुए हैं इसको लगाए हुए, ओनली 36 डेज हुए हैं।
सिर्फ 36 दिनों में। हम्म
तो ये जो खेती हम आ, खेत वाली करते हैं ना, उससे कम से कम डेढ़ महीना पहले ये हमारे को फ्रूटिंग दे देती है।
हम्म
इसका यही बेनिफिट है। और सीजन की
तो गमलों में गमलों में पानी भी डालना पड़ता होगा सर?
किसी में कुछ नहीं डालना, ना इसकी खुदाई करनी, ना इसमें पानी डालना, ना इसमें दवाई डालनी।
सिर्फ गमले लगाने हैं।
हाँ, सिर्फ गमले लगाओ, निचले नीचे इसके मछली छोड़ दो। मछली को जो दाना देते हैं हम, जो मछली एक्स्ट्रा रिलीज करती है वो अमोनिया होता है उसके अंदर।
जी।
पौधे को सबसे ज़्यादा अमोनिया मिलना चाहिए, उसी से ये ग्रोथ कर, जो उसको न्यूट्रिएंट चाहिए।
वो मछलियाँ, मछलियों की भी आपको आवाज़ें कुछ सुनाई दे रही होंगी, उनकी हरकत भी आपको दिखाई दे रही होगी।
हाँ, ये जो हरकत,
ये देखिए पानी में वो हरकत है, देखिए उछाल जो पानी का है उससे पता लग रहा है कि नीचे मछलियां हैं। और सबसे बेहतरीन बात यह है कि इन गमलों में पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती, नीचे से अपने आप जो गमले हैं वो पानी ले रहे हैं। सर इन गमलों के डिज़ाइन भी उसी तरीके से हैं।
हाँ, ये जो गमला, ये स्पेशल गमला इसी लिए होता है अभी, ताकि पौधा हमारा नीचे से पानी लेता रहे। और इस तरीके से हम इसको लगा के, ये नीचे से दो एम एम हमने इसमें पानी में डाला हुआ है, जो इसके रूट्स, जो इसके जड़ें निकलेंगी वो पानी में नीचे निकल जाएंगी और पौधा बिल्कुल सेफ रहेगा।
कितना ज़्यादा पानी के अंदर है सर ये गमला? सर जो मैं देख पा रही थी उसमें मैंने ये देखा कि अब किसान छत पर भी इस तरीके की ऑर्गेनिक खेती कर सकता है।
अभी
छत पर इस पूरे प्लांट को लगाना हो, क्या खर्चा आएगा सर और कैसे कोई कर सकता है?
अभी अगर मैं बात करूं, ये जो तिरपाल का जो सिस्टम है हमारा, ये छत के ऊपर लगा के इसमें हम पानी चला सकते हैं।
जी।
पानी भर के इसके अंदर अगर किसी को अपने घर की ऑर्गेनिक सब्जी चाहिए तो ऑर्गेनिक सब्जी आप अपने टेरेस में और अपनी छत के ऊपर मछली भी और सब्जी भी दोनों पैदा कर सकते हैं हर रोज़।
हम्म।
अब एक एक फैमिली अगर पाँच छः आदमी की फैमिली है तो डेली उसके घर में तीन सौ से साढ़े तीन सौ चार सौ रुपये की सब्जी डेली लगती है।
जी।
तो अगर एक एक आदमी साढ़े तीन सौ रुपये अपने घर में ही बचाए तो उसको बहुत ज़्यादा।
सर सिर्फ वो बचत नहीं है, देखिए जो हम सब्जियां खा रहे हैं वो ऑर्गेनिक नहीं है, पेस्टिसाइड वाली है, उससे बीमारियां भी तो कितनी हैं।
हाँ, इससे बीमारी एक भी नहीं आएगी। तो इसमें हमने कोई पेस्टिसाइड का यूज ही नहीं करना। अगर हम पेस्टिसाइड इसके ऊपर डालेंगे तो मछली तुरंत मर जाएगी। मछली को पीएच चाहिए सात। अगर हम ऐसा कोई जहरीला पदार्थ इसके अंदर देते हैं, इसको इसका पीएच लेवल डाउन हो जाएगा या बढ़ जाएगा, तो उससे हमारी साथ साथ मछली मर जाएंगी। इसीलिए इसके अंदर हम किसी तरह का कोई पेस्टिसाइड यूज नहीं करते हैं।
पानी कितने समय में बदला जाता है सर?
पानी पानी की ज़रूरत ही नहीं बदलने की।
हम्म।
इसमें थोड़ा थोड़ा पानी हमें बाहर से चलाना होता है ताकि मछली को सांस अच्छे तरीके से मिल सके, खुश रह सके। और जितना मछली खुश रहेगी उतनी जल्दी ग्रोथ करेगी, उतनी जल्दी हमारे को मार्केट।
यही पानी सर दोबारा मतलब यानी कि डालते रहते हैं?
नहीं, यही पानी इसी में रहता है, इस पानी को हमें यूज नहीं करें।
हम्म। और वो जो सर उधर से पानी मैं देख रही हूँ वो बह रहा है।
हाँ, वो जो वो जो पानी चला हुआ है वो हम इसमें इसलिए चला के रखते हैं, ये पानी आगे हमारा तालाब में जा रहा है।
जी। हम्म। हम्म।
मछली को ताज़ा पानी साथ साथ मिल रहा है, उससे मछली खुश रहती है।
मछली भी खुश, आप भी खुश और लोग भी खुश, खाने वाले भी खुश और पानी भी, इस पानी की सर पूरी क्रॉसिंग है, इधर से भी ताज़ा पानी आ रहा है और उधर तालाब में भी जा रहा है और जो एमोनिया आप कह रहे हैं वो भी सारा आगे तक पहुंच रहा है, वो ऑटोमेटिकली रिलीज हो रहा है।
हाँ हम भी खुश, खाने वाले भी खाने वाले भी खुश। हाँ हाँ ये आउटलेट इसका, ये आउटलेट बनाया हुआ ऑटोमेटिक रिलीज हो रहा है वो वो सारा का सारा।
यानी कि अब उन किसानों को डरने की ज़रूरत नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है जिनके पास कम एकड़ की ज़मीन है, क्योंकि सर ने कहा कि एक एकड़ की ज़मीन में 1200 पौधे लग सकते हैं।
वो देखो कितना कितना बड़ा आ गया उस पर, वो देखो अभी पर छोटा सा था वो, अभी ये तीन दिन में कितना कितना बड़ा हो गया।
जी जी, तीन दिन में कितना बड़ा हो चुका है। और, और ये आप देख सकते हैं, ये तमाम आपको पौधे दिखाई दे रहे हैं और ये ऑर्गेनिक खेती है। आप भी इस ऑर्गेनिक खेती की टेक्निक को अपना सकते हैं। सर कनाडा में देखा था, कनाडा वाले भी आज खुश हो रहे होंगे कि इंडिया में भी कुछ और देखने को मिला है,
बिल्कुल बिल्कुल, कनाडा वाले यहाँ अभी दो वीक पहले हमारे पास USA embassy, USA agriculture minister आए थे, उनको मैंने दिखाया, वो बहुत खुश हुए हैं।
बहुत खुश हुए हैं।
हाँ, तो वो उसकी उन्होंने भी यह कहा भी इस तरीके की टेक्नोलॉजी अगर छोटे छोटे फार्मर, छोटे छोटे किसान इसको यूज करें तो उनकी आय दुगनी क्या तीन गुना हो सकती है।
सर घरोंडा में इसराइल वालों का सेंटर है, क्या वो भी यहाँ पर पहुँचे थे?
घरोंडा वालों से ही मैं पौधे लेके आया था, ये पनीरी तो मैं घरोंडा वाले सेंटर से ही लेके आया था, क्योंकि उस टाइम जब मेरे पास मेरे लगाने का टाइम था तो मेरे पास पौध अपनी खुद की तैयार नहीं थी, ये घरोंडा सेंटर से लेके आया था मैं।
जी सर एक और सवाल है आपसे, सामने मैं बड़ा सा तालाब देख पा रही हूँ, क्या यही शीट्स तालाब में भी रखी जा सकती हैं जो लोग उस तरह की फार्मिंग करते हैं
हाँ, अब आने वाला आने वाला जो टाइम है ना किसान के लिए, ये तो मैंने अभी एक प्रोटेक्टिव कल्टीवेट इसको ए, एक एकड़ में पूरे के पूरे तालाब में हम इस तरीके से मछली के ऊपर सब्जी पैदा कर सकते हैं।
और बड़े स्केल पर, लार्ज स्केल पर ऑर्गेनिक खेती हो सकेगी?
आने वाले टाइम में जितना हम तालाब खोदते हैं ना, किसान की आय दुगनी क्या चौवा चार गुना करने का मैं जिम्मेवारी लेता हूँ, मैं उनको चार गुना उनकी इनकम करके दिखाऊंगा।
सर इस हिसाब से बिना जो सीजनल नहीं है सब्जियां, बिना सीजन के भी सब्जियां उगाई जा सकती हैं
बिल्कुल उगा उगा सकते हैं। आ, किसी जो सीजनल सब्जी होगी वही उगेंगी, बिना सीजनल के तो नहीं उगा पाएंगे हम। तो जो भी पोली अगर इसको हम ऊपर से कवर कर देते हैं नेट हाउस से, तो हम वो भी कर पाएंगे।
पॉली हाउस के द्वारा सर? हम्म वो भी कर पाएंगे, उसके लिए भी शोध जारी है, उसके लिए भी शोध जारी है।
बिल्कुल बिल्कुल।
और यहाँ पर आप देखिए ये जो नज़ारा है, ये जो खेती है अपने आप में अद्भुत है। अद्भुत इस वजह से क्योंकि सर ने आज से पाँच साल पहले कनाडा में इस तरीके की खेती देखी थी और आज इस खेती को ना सिर्फ यहाँ पर उन्होंने शुरुआत की है बल्कि एक बेहतरीन शुरुआत की है और सक्सेसफुली शुरुआत की है। मेरी आप सभी लोगों से यही अपील कि जो भी लोग इस खबर को, इस वीडियो को देख रहे हैं, इसे साथ के साथ जरूर शेयर करें। आप देख रहे हैं आई बी एन ट्वेंटी फोर, मैं हूं MEHAK SHARMA, Haryana के Karnal से आप सभी के साथ लाइव। धन्यवाद।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।